अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है सबके? जी तो आज हम बना रहे हैं बहुत ही मज़ेदार और डिफरेंट से aloo kay kabab. ये सारे इंग्रेडिएंट्स हमें इसके लिए चाहिए। इनकी डिटेल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मौजूद है। चलें अब हम recipe देखते हैं। सबसे पहले आप एक किलो आलूओं को बॉईल करें और उनको आप इस तरह से मैश कर लें। आप चाहें तो कांटे से भी मैश कर सकते हैं। जी ये देखें, अब आलू जो हैं वो मैश हो चुके हैं। उसके बाद आप एक गुट्ठी सब्ज़ पुदीना ले लें और एक गुट्ठी हरा धनिया भी ले लें और उसमें आप एक अदद बड़ी सब्ज़ मिर्च काट कर डालें और साथ ही तीन टेबलस्पून Lemon juice के भी डाल दें। फिर आप इनको चाहें तो मशीन में कूट लें या फिर लंगड़ी में कूट लें इस तरह से। अब आप ये देखें, ये ग्रीन चटनी जो है वो हमारी रेडी हो चुकी है। जी अब आप इसको जो आलू हमने मैश किए हुए हैं उसमें ऐड कर दें। फिर आप इसमें एक टीस्पून सफ़ेद मिर्च डालें, फिर एक टीस्पून चीनी, उसके बाद एक ही टीस्पून काली मिर्च का पाउडर और एक टेबलस्पून नमक ऐड करें। फिर आप Cheddar cheese के छोटे छोटे टुकड़े कर लें और एक कप वो भी ऐड कर दें इसमें। उसके बाद आप डबल रोटी के दो स्लाइस ले लें और उनको भी इस तरह चूरा करके इसमें ऐड कर दें। जी फिर आप इन सारी चीज़ों को बहुत अच्छी तरह से हाथों से ही चाहें तो मिक्स कर लें। ये देखें, यानी ये सारे इंग्रेडिएंट्स आप आलूओं में अच्छी तरह से मिक्स करें। जी ये देखें, अब ये मिक्स हो गए हैं। ये अब आलूओं में सारी चीज़ें बहुत अच्छी तरह से मिक्स हो गई हैं। तो अब आप इससे kabab बना लें। ये देखें, इस तरह से आप पहले इस तरह गोल करें और फिर आप इसको kabab की शेप दे दें। जी ये देखें, इनको अब आप बना बना कर एक ट्रे में रखते जाएं। इससे आपके तकरीबन डेढ़ दर्जन kabab बन जाएंगे। जी ये देखें, इनको अब आप 10 मिनट के लिए फ्रिज में रख दें। उसके बाद आप दो अंडे लें और उनको आप अच्छी तरह से फेंट लें। जी ये देखें, अंडों को आपने बहुत अच्छा सा फेंटना है। फिर आप एक कप Bread crumbs ले लें और उनको भी एक प्लेट में रख दें। उसके बाद आप कबाबों को फ्रिज से निकालें और पहले एक एक करके हर kabab आप पहले अंडों में डिप करें और उसके बाद फिर आप इनके ऊपर Bread crumbs की इस तरह से एक कोटिंग कर दें। इस तरह आप सारे kabab पहले अंडे में डिप करें और फिर Bread crumbs लगाएं उस पर और इनको भी आप एक प्लेट में या ट्रे में जोड़ दें। फिर आप इनको 10 मिनट के लिए दोबारा फ्रिज में रख दें।
ऑयल को आप तेज़ गरम करें और उसमें आपने जितने kabab फ्राई करने हैं वो आप फ्राई कर लें। गोल्डन फ्राई करने हैं आपने। बाकी के kabab अगर आप चाहें तो उनको आप फ्रीज़र में भी रख सकते हैं और फिर जब आपने बनाने हो तो आप उस वक़्त निकाल कर उनको फ्राई कर लें। जी, ये देखें, अब ये एक साइड मैं चेंज करूँगी। ये देखें, बहुत ही ज़बरदस्त गोल्डन फ्राई हुई है। इस तरह आपने दोनों साइड्स को गोल्डन फ्राई करना है। जी, ये देखें, अब ये फ्राई हो चुके हैं तो अब आप इनको निकाल लें और मज़ेदार Daal chawal के साथ भी आप सर्व कर सकते हैं, चाहें तो आप केचप के साथ भी सर्व कर सकते हैं। ज़रूर ट्राई कीजिएगा, I am sure आप सबको बहुत अच्छा लगेगा। Thank you for watching, take care, अल्लाह हाफिज़।